पॉर्टन टॉपिक क्लास 12 चैप्टर 10 बैक्टर एलजेब्रा स्टार्ट करेंगे और समझ लिए कि अब हमारा 3D स्टार्ट हो चुका है अब 3D से हम लोग थोड़े वह सेमिलियर भी हैं क्लास 11 में एक टॉपिक था चैप्टर ही था पूरा 3D तो सबसे पहले तो यह बता सिंपल है ज्यादा कॉंप्लिकेड कोश्चन से नहीं फिजिक्स में अपर लेवल पर है फिजिक्स में 11 चैप्टर पड़ी होगी नहीं पड़ी होगी तो उनके लिए है यह केबल केबल बेसिक कंसेप्ट है बैक्टर एलजेब्रा में इसमें केबल हम क्या क्या पढ़ेंग क्या इसमें पड़ेंगे क्या तो बहुत बास्ट है अगर हम लोग फिजिक्स की बात करें तो यह केबल जिन बच्चों ने कॉमर्स में ना तो कम से का उनने बैक्टर के बारे में थोड़ा बहुत पता तो ना इसलिए यह है ऐसे 11 क्लास में चैप्टर 15 था उसका नाम क्या था इस्टेटिस्टिक्स तो वो है कॉमर्स का कंसेप्ट मैट्स वाले बच्चों के वल इंट्रो पार्ट के लिए के लिए बताया जाता है कि कल को मालो कॉमर्स वाले बच्चों अगर कोई बैक्टर की बात करें तो थोड़ा बहुत यह से गए हाँ भी हमने थोड़ा ह्टाहि फिजिक्स में एक तो था सकेलर कोई भी सिकेलर क्वान्टिटी आर बेक्टर क्वान्टिटी बहुत अच्छे द्रव पताई यार इसमें होता है मागनी ट्यूड इसमें होता है मैगनी टिर एन डैरेक्शन पर एक दोब यह टॉपिक्ग यह इसका जो भी कर जो बह बात करें तो तो 10 क्योंट्पर यह क्वांटिटी को रिप्रजेंट करता लेकर आप एक कुशन पूचेए कि सर दस किलोमीटर कहां जाओं किस डायर एक्शन में जाओ अगर मैं आप asking to you what's your height आपने का कि सर मेरी हाइट है six feet then I will not ask to you in which direction क्या मैं आपसे पूछूँगा कि आपकी हाइट अगर six feet है किस direction में अगर मैं ऐसा पूंचता हूं तो यह question meaningless है तो इसका मदलब जो हाइट है वो क्या है इसकेलर क्वांटिट क्योंकि उसमें डैक्स आप अगर लेटे हो हमने तुम्हारे साथ खेल लाएं हाइट में कोई फर्क नहीं बढ़ेगा मैं आप से पूछा या टाइम क्या हो रहा है आपने का सर्क्री पीएम मैंने का इन विच डैरेक्श हो यह सब क्या है इसकेलर क्योंकि इस डैरेक्शन वाली बात होई ने सकते हूं लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि यह मार्कर रखा हुआ है मैंने का इस पर 10 न्यूटन का फोर्स लगाई ए तो आप पूछेगे ना सर्किस डैरेक्शन में क्योंकि अगर आपने इस चैन का रूहरं है इस दाएक्शन में तो इसलिए फोर्स हमारा क्या है एक क्या है vector quantity है आरी बात समझ में तो यह सब physics का है maths का कुछ भी नजा नहीं है अब बड़ी समस्य आती है जैसे आपको बताएं कि यार जो speed होती है वो किस में आती है scalar quantity में आती है अब velocity किस में आती है vector में लेकिन दोनों की unit क्या होती है same meter per second yes or no अब यार आप से अगर मैंने कहा कि बताओ 10 meter per second यह scalar है कि vector है confusion क्या पता यह speed हो क्या पता यह हमारी velocity हो तो आप नहीं बोल सकते confidently कि यह scalar quantity होगी या फिर यह vector quantity होगी लेकिन by default by default हम इसको scalar quantity consider करते है अगर velocity होगी तो लिखा जाएगा 10 meter per second in north direction तब समझ जाना कि वो क्या है vector quantity क्योंकि इन दोनों की unit सेम है इतना तो यार फिजिसमें पताएए न दोनों की unit क्या होती है सेम है तो इसलिए अब confusion हो हुई ना कि 10 meter per second क्या है यार यह vector है scalar है अपने आप से पूझो तो यार कहो कि पता नहीं स्पीड की unit है पता नहीं की velocity की है तो वाई default अगर कभी question एक number में आता है की बताओ scalar है vector है तो वाई default ही scalar की तरह treat किया जाएगा हाँ अगर इसमें direction लगा दिया जाएगा तो फिर हमारे क्या हो जाएगा तो यह identify करना की कौन से अब आपको पता होना चाहिए की मास क्या है हमारी scalar quantity weight क्या हमारा vector quantity है ठीक है temperature time यह सो हमारे scalar quantity है acceleration force यह सब हमारे क्या है vector quantity यह बहुत छोड़ी बात है सब हमने 9th class हम लोग पढ़ते आ रहे हैं अब हम मैं entry गरता हूँ भाई vector और एक चीज 11th class sorry 12th class में जो vector जो हम लोग पढ़ेंगे वो बहुत deep में नहीं है बहुती basic concept है क्यों deep में है वो सारा physics में है मैं बता दिया कि यह जो vector पढ़ रहे हैं कि वह इसलिए पढ़ रहे हैं कि commerce वाले बच्चे थोड़ा से familiar हो जाए vector दे 11th class में अगर याद आ रहा होगा तो बहुत deep में था तो 12th class में math में vector को vector को क्या consider किया गया vector को एक line consider किया गया which है direction vector को math में एक line consider किया गया which has direction मतलब क्या हम vector को directed line बोल सकते हैं बिल्कुल बोल सकते हैं directed line की तरह consider किया गया है और इसमें ज्यादा डीप में कुछ है ही नहीं लोचा 12th class की math में जो बेक्टर बहुत ही simple है ठीक है जी तो एक directed line की तरह इसको consider किया गया है अब यार कोश्चन आता है यार बेक्टर को represent कैसे करते है representation of a बेक्टर और मैं जाद है heading wedding पे होती है अगर मैंने आप से कहा ये line है इसके दो-दो direction है ये इस तरह produce हो सकती है इस तरह produce हो सकती है तो ये line है ये बेक्टर नहीं है अब मैंने एक direction बता दिया इसका कि भाई ये तो ये इस direction में जा रही है ठीक है जिसको रे भी हम लोग बोलते हैं तो ये जो इसका होता है ये initial point भी बोलते हैं इसको क्या बोलते है इसको initial point भी बोलते है ठीक है और tail भी बोलते है इसको different different books में different different तरीके से इसको बताएगा horizon भी बोलते है इसको horizon of a vector ये भी बोला जाता है ठीक है oraz जोई एरो सेनुतसको क्या भोलते है थी थी है है वी बोलते हैं और टर्मिनल भी बोलते हैं कि टर्मिनल ओफ ऒबयक्टर अय्म होता है हैं धोगता नैं कि यह स्टेशन नमारा किया हैं टर्मिनल स्टेशन अज़िए ऊंप तो इस point को क्या बोला जाता है terminal of a vector clear है अगर initial point A है ठीक है और final point हमारा B है तो इस vector को represent करेंगे AB vector जो पहले आता है बाद में आता है वो हमारा final होता है इस तरीक मतलब इसका meaning क्या होगा कि इसका जो इस बैक्टर का जो direction है वो A से B पर जा रहा है clear है पक्की बाद जहां भी डाउट है आप तुरन स्टॉप करते हैं कि बहुत डीप में हम लोग पढ़ेंगे जब कि फिजिस का है लेकि बहुत डीप में इसली पढ़ेंगे क्यों हमार एक एक बैक्टर होगी है कि लिए रहा है क्योंकि हमको पता निसका इस तरीके से भी रिप्रजेंट कर सकते हैं अब देखिए magnitude of a vector कैसे लिखते हैं तो मॉडिलस का साइन लगा देंगे तो यह क्या हो गया इस तरीके से या कोई एवी वेक्टर है मॉडिलस का जो साइन लग जाएगा तो इसका मन्दब वो क्या हो गया उस वेक्टर का magnitude हो गया कभी अब जो बात बतानों इसका है तो बहुत सिंपल ती लिए यहां दखना एव के साइब एक्टर है तो यह बैक्टर हो गया अगर कुछ भी नहीं है तो समदलो यह किसी बैक्टर का magnitude को रिपरेजेंट कर रहा है मनला बता रहा है कि उसका magnitude कितना है के लिए तो हमेशा याद रखो किसी भी बैक्टर का जो magnitude हो यह यह तो 0 होगा या फिर जीरो से बढ़ा की बात करता हूं तो जो यह एरो साइन होता है यह इसका direction बताता और जो इसकी length होती है length होती है वो magnitude बताती है यह number की बात नहीं हो रही बिल्कुल भी knowledge की बात हो रही कभी exam में यह जितनी बातें बताएं यह पूस्ते नहीं है यह हम लोग अभी basic concept पर ज्यादा फोकस कर मत लग यह अगर यह vector है तो यह इसकी length होगी ना तो यह किसको represent कर रही है magnitude को और जो यह arrow है यह किसको represent कर रहा है direction को क्योंकि भी यह बैक्टर में दो दो चीज़े होती है तो यह हमने represent करना सीख लिया vector को बहुत ही simple चीज़े इस तरीके से represent कर रहे है इस तरीके अब जो पढ है physics में जरूब physics में तो बहुत deep में पढ़ा होगा अगर आपको याद आ रहा होगा 11th class का तो चलिए अच्छा position vector क्या होता है देखते हैं पोजीशन बेक्टर एक होता है displacement बेक्टर दोने ही बता देंगे लेकिन displacement बेक्टर का NCR जिक्र नहीं जिक्र नहीं लेकिंगे हम लोग पढ़ लेंग थोड़ा सा पोजीशन बेक्टर देखो क्या होता है पहले मैं 2D में समझाओंगा फिर मैं 3D में सिंपल है बहुची यह हमारे पास x-axis है यह y-axis है ठीक है जी यह हमारा origin है पक्की बात है ओ 0,0 कोई सा भी एक पॉइंट माल लें यहां पर एक कोई पॉइंट है ठीक है जीशन मैंने इस पॉइंट का origin से एक बेक्टर बना दिया इस direction में तो यह अब जो यह इस बेक्टर का नाम दे दिया मैंने आर वेक्ट किसी भी नेम से रिप्रजेंट कर सकते हैं अगर आर वेक्टर में कन्फूजन होरी तो इसको वेक्टर लिख दो तो यह ओए वेक्टर जो होगा यह हमारा कहलाएगा पोजीशन वेक्टर क्यों क्योंकि पोजीशन वेक्टर बताता क्या है किसी भी पॉइंट का origin से direction बात ख सर यह बल्कुल नहीं है बाई ये क्योंकि इसका initial point जो है वह origin होना चाहिए और जैसका नहीं है तो यह पोजीशन रेक्टर नहीं हो सकता पॉजीशन वेक्टर केबल और केबल initial point जो सिकह होता है वह origin से होना चाहिएगा अब थोड़े समय बाद यह थोड़ग हूमने बिलादा अब टी टाइम बाद मालों यह इस जगे आ गया बी पॉइंट पर आ गया हुंते हुंते तो अब इसका डायक्षण यह हो गया अब यह क्या बनके अभी वेक्टर अभी ओवी बैक्टर पॉजिसन बैक्टर है जो क्यों कि मैंने इसका औरिजन से निकाला किलियर है तो अब मैंने क्या कि A से B को मिला गए नया वेक्टर जो बनाया है यह जो हमारा है यह हमारा क्या कहलाता है डिस्प्लेस्मेंट वेक्टर किलियर है इसने बता दिया कि वह कितना डिस्प्लेस हो गया है बढ़ा है फिजिक्स में डिस्प्लेस्मेंट तो यह हमारा हो गया ड सब्सक्राइब करता अब इसी चीज़ को 3D में समझ समझ लेते हैं तो 3D में क्या है अब एक चीज़ के लिए कर दूँ अब जब जब मैं बोलूंगा 3D तो आप समझ जाना कि कोई भी टीचर मैं क्या कोई भी टीचर वाइट वोड पे 3D को तो करा ही नहीं सकता इमेजिनेश क्या क्या इमेजिनेशまた करें क्योंकि यह सब्सक्राइब है ये ये यच्ज़ होगी अ काईधम इस तरीके होगी मैंना बनाकर रखके है तो देश क्यों हम मैं पढ़ाता हूं देशी तरीके से तो यह यह लकड़ी तोड़के लाएते बजट बहुत अच्छा था तो इस तरीके हमने बनाया अब आप आप देखिए बस बस मज़े मदलो देखो यह यह जी एक्सित है यह एक्सित है अब कौन सा टीचर है जो की ए आप दिखाएंगे के लिए रहे ना तो नहीं दिखा सकते तो इस तो आपको जितना अच्छा आपका इमेजिनेस्टन होगा थीडिम उतना अच्छा बर करेंगे यह जो एक्सेट से कादिम इस तरीके जोगी देखो ना परपेंडिकुलर हो कि लिए ठीक है सर तो अब च्छेट एक्टाइक होगा और ये पर पैडिकलर डाल दी क्या यह दिश्टेंस वाई होगा पकी बात है ना क्लास ना इन्ट में हमने पड़ा थे यह यह अट्स पर पर प्रपेंडिकुलर है तो यह सैम से नहीं पर होगी मैंने अगा सपोर या यहां पर एक कोई अपनी नागी अपनी बोची लेकिन सही बोलो अच्छा है किलियर है पक्की बात है अब सुनो ध्यान से रहा अब यह पी पॉइंट है अच्छा यह औरीजन है इसके कोडिये ओंगे 0,0,0 थीडी है अब मैंने क्या किया यार इससे इसको मिला दिया तो यह जो वैक्टर है क्य यह पॉजीशन वैक्टर नहीं होगा बिलकुल होगा और याद रहे रख लो पॉजीशन वैक्टर को आर वैक्टर से रिप्रिजेंट किया जाता है तो हमारा यह जो वैक्टर है और ऐसा नहीं है हमारा यह वैक्टर भी जो मालो यह नाम भी है तो यह वैक्टर हमारा क्या ह होगा ये भी वेक्टर हमारा क्या होगा मालो आरटु यह भी हमारा पूशीचन वेक्टर होगा और एक साथ किसी पॉइंट को बनागी डियाटिव लाइन बना देते हैं सिंपल सी बात है तो वह हमारा क्या होता है पोजीशन बैक्टर कहलाता है पक्की बात है हां कर्व मतलब ऐसी ऐसी इनका कोश्चन है कि सर यह कहने यहां से ऐसी बना देंगे तो क्या यह पूजीशन रगा यह बैक्टर को क्या कहते हैं डायरेक्टिड लाइन लाइन होनी चाहिए कर्व का तो कंसेप्टी नहीं है लाइन होनी चाहिए कर्व नहीं बना सकते हम लो और को अच्छा किसी का भी हम बता सकते लेकिन बेटा कर्व में हर पॉइंट पे डायरेक्शन चेंज होता है पता है अगर मैंने का यह कर्व है इसका हर पॉइंट पे डा सब्सक्राइब तो यह सारे जो पॉइंट से करता हूं और यह सारे पोजीशन वेक्टर होंगे मुझे नहीं लगता है इसमें कोई भी बढ़ेंगे अब एक बास सुनो क्या ओपी बैक्टर को मैं आर बैक्टर भी लिख सकता हूं अब मैं इसका कूई यार इसका मतलब इसको ऐसे भी लिख सकते हैं अभी बताया था तो क्या होगा बच्चों बच्चों पता है क्लास 11 हमने पढ़ा एक से स्कार प्लस बाइस का प्लस जी स्कार कैसे डिस्टेंस फॉर्मुला 3D वाला क्या हो इसको ले लो एक्स वन वाई वन और जी वन इसको एक्स टू वाई टू जी डू तो फॉर्मुला क्या होता है एक्स टू मैंस एक्स बन का होल इसका अंडर रूड करने यह तो पढ़ाता क्लास 11 में तो यह पोजिस्टन वेक्टर हमारा यह निकल कर आ गया के लिए है अब सुनो ध्यान से एक बात यह हमारा है थेड़ी अब दो यह हमा कॉमा भई कामा जैल टीक है अगर मैं आपसे पोच्था में एक्स को रबर deben toere dog here हमसे एक्स ay से डाला परपैंडीकुलर सो यह हो क्यां एक्स इससे डाला bype purple रिच्टन कितना हो गया वाई इससे डाला zैदीयाजी जो भी आप बोलता है इस पे पर än और गुद ये डिस्ट इमेजिनेशन जदना अच्छा होगा उतना ही आपको अच्छा समझाएगा तो यह हमारा हो गया पोजीशन बैक्टर अब हम लोग बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक पढ़ें जिसका नाम है डैक्सम को साइंस इंपोर्टेंट टॉपिक है यह जो चला नहीं एक्साइज टैन पॉइंट इंट्रो पार्ट रही है डैक्सम को साइंस एंड डैक्सम रेसियोज क्या होते हैं इनको समझ लेना बहुत प्यार से देशी तरीके पढ़ें क्यों क्योंकि 3D में दवाक के यूज़ें तीन तीन च और एक चीज लेके चलिए वैसे आप X Y Z AXS किसी को भी लेड कर सकते हैं इसको बहुत सिंपल है अब मैं इस्टार्ट करता हूँ डैक्सम को साइंस क्या होते हैं सबसे पहले इससे पहले हम लोग पढ़ेंगे डैक्सम एंगल्स क्या होते हैं अब यार एक बाव दाइं यह पोजिशन वैक्टर है इसने X AXS के साथ वाई AXS के साथ और जी AXS के साथ आगल बनाए होंगे पक्की बात कैसे practically देखो यह रहा हमारे पास थ्री डी और यह हमारे पास रहा पोजिशन वैक्टर यह AXS के साथ एंगल यह AXS के साथ और य ठीक है जी और Y-axis के साथ इसने बीटे एंगल बनाए और Z-axis के साथ इसने गामा एंगल बनाए यह हो गए Direction Angles मतना कोई साथ भी Position Vector जो भी Axis के साथ जो एंगल बनाता है एक्सिस के साथ उसको वोलते है Direction Angles, चमका, ठीक है अब इनी एंगल्स का अगर को साइट्स हम निकाल दें इनियेंग dulz का अगर Ceo साइटै निकाल था तो इसको क्या बोला जाता है डियरेक्षण को साइनस स 수 सबसे पहला जो सबसे पहला मेरे दिमाग में भी कुशन आए आप जो पूचें उससे ने पूरता वेलू गयर दांसर 15 लब मिल जाएंगा वह वह पड़ेगे की डारेक्सिन को साइंसी क्यों डारेक्सिन टेंजेंट क्यों ने अब इस सब बताएंगे बस आप समझते रहे द़ा अब अब इमेजिनेसम का खेल है अब देखिए इस पॉइंट से मैं य एकसिस पर एकसिस पर जी एकसिस पर पर्पेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा तो य एकसिस का तो आपको बड़ा आसानी से दिख जाएगा पर पेंडिकुलर यह रभी यह तो क्या यह डिस्टेंस वाई नहीं वर्क क्या करेगा इमेजिनेसन आपका वर्क करेगा तो पहले मैंजिनेसन बता दूँ कैसे क्योंकि अब थोड़ा आपका जितना जादे मैंचिनेस यह रहा है हमारे पास पोजीसन बेक्टर ध्यान देंगे एकन करके समन्दिए फोड़ा प्यार से इसका नाम ये औ है ठीक यह एंगल बनेगा फिर से देखिए यह पी बेक्टर है यह प्यक्तर है यह प्वाइंट है मैंने एक्स एक्स पर प्रपेंडिकुलर ड्रोग आ यहां पर आया मालोग वो पॉइंट है मारा ए तो ए पर ही तो 90 बनेगा तो अब लेकिन आपको दिखाने के लिए मैंने का यह को यह यहां से यह 90 पड़ा गया देखिए कम आप यह नएंटी के लिए इसका नाम भी अभी बास से ओ ट्रैंगलो पी ए कैरा राइटेंगल ट्रैंगल में छेम नहीं है संजहें न अब तेक्सेच्ट और आंगल है इसके तो नहीं हो तो क्या प्र वेक्टर नहीं से नहीं στην यहां से तो कुछ भी समझ नहीं कि अब समय यह पास एक्स हो या कितना हो गा कितना होगा हमारे have संझ नहीं किया ठीक है अब सुन आ रही ऊछह अगर और यह जो प्रपैंडी किन्द t आ及े क्या होगा के पिधी हमारे पास आब यक आड़ चीज अचा एलफा एंगल किस किस के बीचिनारे आरे यही तो है अलफा यही तो है मुझ्द आयो और पी के बीच में ओव और नहीं यह इमेजिनेशन ओंत्र दो कुछ भी पड़ नहीं है यह लिए प्धिधुर के साथ यह उधिस्टी आ है लिए जिए कि gim schat ऐगल का चक्प्र के लियर हुआ या नहीं हुआ पकी बात है, ना यार देखो फील गरो इस चीज़ को, अब सुनो, हाँ, चलो, यह अगरा समझा आगया, तो बहुत अच्छी बात है, इस इस एंगल के लिए यह क्या है परपेंडी कुलर वेरी गुड यह क्या होगा यह क्या होगा अच्छा इसकी बारे में पता है क्या आपको कुछ नहीं पता मुझे इसके बारे में मुझे बेस के बारे में पता है और हाइपोर्टनियूस के बारे में पता है तो बेस और हाइपोर्टनियूस किसमे को सांट बताता क्या है कि सर आपने चलो ठीक है हमें बता दिया कि हमने डाशन को सांट इसलिए लिया लेकि जो भी आंसर आया बता दा या तो यह आप अगर आप लोग अगर से अगर बटने जाएं गोजोन कि से बताता है किस किसे में अब गृट बिच में बहुत आप लोग अगर पढ़ना चाहते हैं यहां तभी में बता रहा हूं जब कि मैस में बैक्टर तो कुछ है नहीं बहुत ही सिंपल चीज है अब चलिए अब देखते कॉस एलफा क्या होगा फिर कॉस एलफा होता है बी अपॉन एच चमका की नहीं चमका पक्की बाद है ना तो यार एक बाव दाओ क्या मैं इसको एक्स अपॉन आप नहीं लिख सकता हूँ अभी मैंने बताया था कि इसको ऐसे भी लिख सकते है ऐसे ही ऐसे इसके साथ जो राइट अंगल बना अब मैं सिमिलर्ट बताऊंगा कॉस बीटा क्या होगा वाई अपॉन दिस क्योंकि बीटा किसके साथ य एक्सिस के साथ है तो क्या मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता हूँ ऐसी कॉस गामा तो होगा क्या जी अपॉन दिस एंड डिस किलियर है तो क्यों निकाला कोई अगर आप से पोज़ा से डाइक्सम को साइन सी क्यों वह है इसलिए हमें एपू के बारे में प्ता इनि एपी क्या है हमको बेश पता है और हाइपॉटनियूस का रिष्य किसमें होता है कॉस में अब एक क्वेश्टन बोल सकते हो कि सैक में भी तो ऐसा होता तो सैक भी ले लो उल्टा ही दो हो जाएगा इसका साइन और टैन represent कर देते हैं और cause gamma को n से भी represent कर देते हैं किलियर है तो अब देखिए क्या l बराबर कॉस alpha बराबर x upon R हो गया m बराबर कॉस beta y upon R हो गया n बराबर कॉस gamma z upon R हो गया मुझे नहीं लगता यहां तक अभी कोई डाउट होगा यह तीन चीज़ हमने इतना पढ़ा भी तर डाइक्सन को साइंज अभी रेशियो पर हम लोग नहीं गए हैं फिर से देखिए डाइक्सन एंगल हो जाए या डाइक्सन को साइंज यह पोजीशन वेक्टर पर ही बर करता यह ठीक है ना अच इमेजिनेशन का खेल है कि यह मैंने कैसे बना दिया क्यों थ्रीडी वाला कैसे समझा सकते हैं अब यह पॉइंट यहां पे था अब पर पेंडिक्रों आएगा ना दखाई देगा ना तो अब लेकिन इस पर कैसे यार कोई भी नहीं बता पाएगा ठीक है तो इसलिए थ्री रेशियो कोई भी तीन नंबर होते हैं कोई भी तीन नंबर एबी सी ले लो सी डी ले लो कुछ भी ले सकते हैं कोई भी ऐसे तीन नंबर आप खुद से सिलेक्ट करने होते हैं जो की डायरेक्शन को साइंस के प्रपोर्शनल होते हैं बात खता हूं जो की डायरेक्शन को सा सा एक ही चाहिए अवई कॉंस्टिंट लेकिन य्य Circ气 यह से आप बताएं क्या हों गोगे यह सत्पीं नमबर जिनका उसी बएक्टर के शुप कर छोग सब्सक्राइब होने बस उसको हम कहते हैं rupees डायक्षन रेशियो जैसे अगर यार यह हमारे पास एक बैक्टर है इस बैक्टर का डायक्षन कोसान निकाल लेंगा आप सपोस्पोस वो आया मालो 246 आ गया मालो इस तरी के चीजिए ने 246 तो आही नहीं सकते पूछो क्यों क्यों कुछ भी क्यों की कॉस्ट की वैलू माइन तो वो जो तीन नमबर होंगे जो आपने सेलेक्ट की हैं वो इस बैक्टर के क्या होंगे डायक्षन रेशियो होंगे चमका नहीं चमका नहीं चमका बोलो तो मुझे यार जो आपको यह नहीं चमका होगा तो जो लोग देखें उनने क्या चमकेगा मतलब तीन नमबर ऐसे खुद से लो कि इनका हम डिवाइट गरें और आंसर एका तो सुम क्या बोलते हैं डायरेक्शन रेसियोज बोलते हैं के लिए रहे अब एक बास सुनो यार यहां से यहां से देखो अगर X वराबर क्या मैं L R लिख सकता हूं क्रोस मल्टिपलाई करके क्या मैं यहां पर मल्ट जी क्या थे इसके कॉर्डिनेट तो क्या मैं इसके कउर्डिनेट को L R, MR, NR लिख सकता हूं देखो ना क्योंकि इसके कॉर्डिनेट क्या थे XYZ और XYZ की वैलू यह तो क्या इस P Point के कॉर्डिनेट को इस तरीके से भी रिपरजेंट कर सकते हैं के लिए रहे अब सुनो direction ratios हैं, भुक में ऐसा बोला गया है, कि ये क्या है, direction ratios है, अब सुनलो क्यों, मैंने क्या बोला, कि direction ratios वो होते हैं, जो इसके direction cos के, क्या हते हैं, ард Disοι को सांइस क्या होता है, L, सही बात है, अच्छा जी, M-R, और direction cos क्या होता है, M, N-R upon N, तो देखो हर बार आंसर RR नहीं आ रहा है तो इसका मतलब ये क्या है ये क्या है ये Direction Ratios तो इसको हम Direction Ratios इसलिए बोल देते हैं सुनो, Direction Ratios का चक्र सुन्दो कोई भी तीन ऐसी Value जिनको उसी के Direction Cosins के साथ Multiply करें, आंसर सेम आए तो देखो ना, आंसर RRR नहीं आ रहा है, क्यों आ रहा है कि जो आपने इसका डिवाइड किया है तो LR, MR, NR को क्या Direction Ratios नहीं बोल सकते पक्की बात है और Direction Ratios को रिप्रिजन करते हैं A, B, C से, तो क्या A को LR नहीं बोल सकते B को MR नहीं बोल सकते और C को NR नहीं बोल सकते DR बताओ ना अदो चीज़ें कॉम्प्लिकेटि होते ही आ रही है दीरे कहां से चले दे, कहां पर आ गए के लिए तो ये होते हमारे Direction Ratios और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ याद रफना हमेंशा L स्कॉर, M स्कॉर, PLUS N स्कॉर, 1 होता है हम बताएंगे, हम पढ़ते नौलिज के लिए हम इसका प्रूफ भी अभी उताएंगे एक सेकंड के अंदर जादा बड़ा नहीं है L स्कॉर, M स्कॉर, N स्कॉर का सं क्या होता है बन होता है यह पहले आट तो याद रखो नंबर के लिए अब इसका proof देखते है सर्ण कैसे तो यार एक बात दाओ L भराबर X अपनर होता है पक्की बात है तो L का square करते हैं यहां से तो L का square क्या होगा X square upon R square और M का क्या होगा Y square upon R square और इसका क्या होगा पक्की बात है देखते रहा ना अच्छा जी क्या r को हम लोग ये लिख सकते हैं पूछो क्यों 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 ये क्या है magnitude है और magnitude को कैसे लिखेंगे इसका magnitude मतलब distance formula से निकालेंगे तो क्या मैं r square तो r की value ये है तो r square क्या होगा अंडर root में x square y square z square y ये सॉर नो under to hurt to hitе जाएगा क्यों us square ऐसे यहاں पर क्या होगा x square y square z square ऐसे यहां पर क्या होगा x square y और इसके LCM bucket क्याएगा x square y square z का ओपर यह एगा को कट गया न यह आगया वन तुछ दंग पर जया स्थी ठीड़े से थीक है तो सुनो यह हमारा बना गया नहीं आगया यह भी आ पटाली रहा अरे यह छोड़ो आया नहीं बनाए पकी बात है है यह समझाना यह चीज़ थी तो l square m square न स्कार बनता तो इसी लिए भोगत से मज़ें कन्फीज होते हैं की सर a square b square c square भी बनो तब यह बिलकुल नहीं होता है याद रखना हिए के लियर है अरे डाक से रेसी बताओ ना की कोई कोई डाउट हो रहा तो पक्की बात है यो यो ओपी ओपी उनला ओपन आ रहा समझ मैं मुझे ज्यादा सौर्ड सौर्ड अच्छा किलियर है यार अब पढ़ेंगे इसके बाद टाइप्स ऑफ बैक्टर यह अभी पढ़ रहे हैं टैन पर्ट मेंगा इंट्रो पार्ट पको मत चैनला बेटा यह दूब को दिंऄ होगे जो इसको पर्शं करना का तरीका ऑएडर जो इनिसियल प्रचंट वो हमारा क्या इसके नामकि जियुक्य में कि कर ना रोला ये उसलों यह कि वीच में थोड़ा तो डिस्टेंस है न लिग इसका स्विज्टनी जैसे एबी गया यह इसमें displacement zero है distance तो cover किया न आपने इसका distance zero होता है और पहली बार इसमें तो करवा रहा है यार इसमें तो करवा रहा है ठीक है अब बड़ा interesting है जिसमें बहुत से बच्चों आता भी है नहीं भी आता unit vector बहुत देसी तरीके पढ़ेंगे वहना definition को तो मार तो गोली हाँ यह हमको क्यों इतना ही पता है कि इसका magnitude बन होता है क्यों इसका नाम है unit unit means क्या होता है बन लेकिन सुनो यह कैसा वेक्टर है यह खुद में एक वेक्टर नहीं होता है यह किसी पर वेक्टर का unit vector find करने को बोला जाएगा ठीक है जैसे फॉर एक्जांपल फॉर एक्जांपल आपको ट्रेक्टिकली समझाता हूं मैंने यार आप से कहा कि सब्सक्राइब तुमको ना दस किलो मीटर दोड़ना है आप से खा तो एक दम आज आपने मालों पहली वारे श्टार यूपी वोर्ट से था तो एर्थ ग्लास में मुझे पक्का याद है मेरी मेमोरी थोड़ी तेज है क्योंकि मैंने संग पुस्टी पी थी चार साल तो उसमें इंगलीज का एक आंसर इतनी लाइन्स थी उसकी तो यार मुझे यादी नहीं होता क्यों एक माइंड सेट हो गया अगला कोई कोश्चन उसका आंसर यह है अगला कोई को इस तरीके तीन चार कोश्चन समझ के क्योंकि होता कि बड़े कोश्चन को देखे माइंड सेट हो यार यह तो हमसे हो नहीं पाएगा सेम कंडिजन यहां पर हम करेंगे सेम करने सुन जरा यह कोई एक बैक्टर है हमार केबर एक यूनिट बताएगा इस इस यूनिट बताएगा जैसे सपुइए रहा यह हमारे पात एक वैक्टर है और मदो टैन यूनिट लेंड न४ी था इसकी इसकी लेंड कितनी है तैन तो यह कैसा और डैक्शन सेम होगा direction same होगा और ये कैसा vector होगा जिसकी unit क्या होगी one unit मतलब किसी भी vector का एक ऐसा vector उसी direction में हो और एक unit हो तो ये vector है इसका क्या हो गया unit vector क्या हो गया पक्की बात है और unit vector को represent करते हैं एक cap से clear है अब एक बास तो ध्यान से ध्यान से अगर मैं ऐसे 10 वेक्टर का मल्टिप्लाई गर दूँ तो क्या ये वेक्टर नहीं मिल जाएगा चमका तो देखो अब प्रूब भी हो जागा बात यो बातों में ये ए वेक्टर हमें कैसे मिला ध्यान से समझेंगे ये वेक्टर का मैग्निट्यूड कितना है 10 और उसमें अगर मैं मल्टिप्लाई कर दूँ इसका तो जगो आनी जाएगा वोई वेक्टर अरे या समझो न ये वेक्टर कैसे हमको मिला यह वैक्टर हमको कैसे मिला इसका magnitude कितना है तैन है और इसका magnitude 1 है तो 10 into 1 कितना हुआ तो भहिए यह भी तो 10 है तो इन दोना का multiply करके क्या यह नहीं मिल जाता है तो A cap मतलब unit vector को हम कैसे लिखते हैं यही तो formula पढ़ा होगा 11 class में हैं यहां से आया यह कि मिला कैसे इस vector को इसके थुरू कहते find करेंगे for example यार हमारे पास 10 रुपए हैं तो इस 10 रुपए का unit vector हो जाएगा एक रुपए क्या हो जाएगा एक रुपए पक्की वात ना अब इस एक रुपए से 10 रुपए कैसे find करेंगे एक में 10 का multiply कर देंगे yes or no लेकि बैक्तर में ऐसे तसनीत है बैक्तर मोता है magnitude तो भृजा इसका तो magnitude बन है क्यों बन है क्यूंकि unit vector है unit का तो मैं टूट नहीं चया होगा और यह एक तरहे जिसकी ना तो कोई लूट युदि होती है और ना कोई चांव ये आपको बात याद रख नहीं है इसकी ना तो ठोल से पनी और रहें ना इसकी के यूनिट बैक्टर है यह एक्सेक्स है एक्सेक्स अब पता नहीं कितनी लेंद यह इसकी लेंद क्या हमको नहीं पता तो इस लेंद का एक बैक्टर एक यूनिट यह क्या होगी आई कैप यह जे कैप और यह और ऐसा नहीं है यह पैरलर यह इसके ऊपर भी हम लोग बना सकत बेक्टर फाइंड करते हैं वह उसकी एक यूनिट को बताता है इस तरीके हम लोग फाइंड कर लें चमका यह यह बात के लियर हुई ना यह कि नहीं हुई अगर अरा कुछ अंदर से निकाल रही है कि सर हां क्या हैं हां की पूलो तो मैं तो पैसे भी देने पूछे यार तुम इस बुर्णाने की जरूरत क्या दिविए सबरा कि अगर कुछ ज्यादा बड़ी होती है उसको छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड कर ले तो उसका उससे मल्टिपलाई कर देते हैं यह सारे फिजिक्स के हैं 11 में तो पूछा नहीं कुछ भी ना तो कोई बाद नहीं आप सुना जैसे यहीं ना कि यह बहुत बड़ा वेक्टर इसको छोटे-छोटे पार्स में हमने डिवाइड गर लिए और उसका उतने ही पार्स से मल्टिप्लाइ कर दें तो यह प दो ऐसे डिटर जिनका इनीचल पॉइंट एड़ सेम एक बैक्टे यह रहा एक बैक्ट्र एक बैक्टेर एग जगे से जा रहे हैं तो यह बटर क्यांट को इनीचल बैक्टर देड़ का फिर प्र नेगतिव एक गटर यह अच्छा इंपन्वाटेंट है मतलब है नेग यह मानलम एक वेक्टर है इसका मै mismes好 है तो इसका भी टू ही होगा से माची मैगनीटीड होता है direction क्या होता है तो अब यह दियान कंद गजाना कभी भी यह वी अब्टर के वरावर नहीं हो सकता कब अब सही है तो A B Vector और B A Vector के बीच में एंगल जो होता है वो क्या होता है पाई रेडियन या बोले तो बनेटी डिस्पिग्री किलियर है एक होता है अब आते हैं कोई डाउट तो नहीं है एक होता है Equal Vector मलोतरा Equal Vector कहा है सेम मेगनिटूड और सेम डायरेक्शन है किलिएर है सेम मैगनिटूड और सेम डायरेक्शन अब जो सब से इंपोर्टेंट है वह है कि वह क्या है Free Vector Free Vector पढ़ा है पढ़ा है चले free vector ग्या होता है, मतलब यार एक vector है हमारे पास यह ना, इस vector को ना तो इसका magnitude change हो, ना इसका direction change हो, केवल displacement change कर दो, हां ये vector है हमारे पास, मानलो ए vector है, इसका magnitude change नहीं होगा, direction change, इसको ऊपर नीचे कर साथ, इसको हमने यहां पर ले कि आ गए, फ्री वेक्टर है इसको हम इस तरफ लेकर आ गए ना इसका हमने magnitude चेंज किया ना हमने इसका direction चेंज किया आई बाद displace कर दिया केबल इसको condition क्या condition क्या magnitude और direction चेंज नहों तो एक बात दाईए हम जितनी बाहर भी displace कर देंगे ये सारे आपसने होंगे तो parallel ही हम इसके सामने भी कर सकते हैं इस तरीके से ये मतलब आप किसी भी वेक्टर को displace कर सकते हैं condition केबल इतनी है कि भया उसका ना तो magnitude चेंज हो ना उसका direction चेंज हो तो ये होता है free वेक्टर हम किसी भी वेक्टर freely गुमा सकते हैं इसका को linear vector क्या होता है जैसा नाम से पता लग रहा है एक सीजन होते हैं सिंपल सी बात है कि यह एक वेक्टर ये रहा एक वेक्टर ये रहा को लीन हो गया लेकर इसको बहुत मैंने लेकर लो मैंने लाकिए ऐसी के ऊबर लैप कर दिया हो गये ना तो कहने का, कोंई भी लोचा नहीं होता है, मानी ठीक्टर ये और एक बेटर ये अगर पीरलन है आपस में तो यह हमारे क्या हो जाएं को लीनियर हो जाएंगा अब आपके दमाग ना रहा हुआ कि सब को लीनियर मीस होता है को मीस होता है दो लीनियर मीस होता है लाइन में जो एक लाइन में हो फिर सर यह कैसे भाईया इसको मैंने क्या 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 डिस्प्लेस कर दिदर लेके आग नेगटी बता दे नेगेटी बैक्टर ग्याता से मेगनित्यूड होता है जैसे एक वैक्टर यिये इसका वी टू है लेकिन ऑपोजिट पिखें एन देटकर है यह वह जो है कि यह घूट सबस्शक कर दो तो यहां पनिए जो इसको पार टो यह यहां तो यह कैसे कोई लीदिंदें और वहूं disappears displacement कर दूंगा इस तरलो डिस्प्लेस कर दिया इसको चमका तो कोलीने वेक्टर ऐसे वेक्टर होते हैं जो आपस में क्या होते हैं पैरलल होते हैं चमका नहीं चमका पक्की बात है देख ले ना तो अभी बताएता हूं आगे भी यह क्या लग लग रहा है और इस बैक्टर को हमने साइं कहूं सा लगा या बराबर कर तो इस vector को इसके बराबर लाने के लिए किसी scalar से multiply करना पड़ेगा, तो मालों भो scalar क्या है, lambda, मैंने क्या किया, lambda का बी में multiply कर दिया, तब तब वो a के बराबर हो गया, यह बास समझा रही नहीं आ रही है, minus sign क्यों लगाया, क्योंकि वो अब जो direction में था, अगर यह B vector इस तरफ कर देते तो A पिलस ़ाण हो जाता clear है तो पिलस माईनस माईनस भी हो सकता है POLS भी हो सकता है ये ब्राबर पिलस माईनस लैमडा भी ये तीनों मैंजे कोई भी कटिशन सैटिसपाइइ तो हम कहसकते हैं दौनग आपस में क्यों है बहुत इंपॉर्टन चीज नहीं है चलो